हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। हिंदी साहित्य के और सामान्य हिंदी के कुछ प्रैक्टिस सेट हमने स्टार्ट की है, तो उसी में आज का प्रैक्टिस सेट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, पापी मनुज भी आज मुख से राम नाम निकालते हैं, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? आपको अलंकार बताना है, इसमें कौन सा है। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन सी है, इसमें दृष्टांत अलंकार है। ऑप्शन सी दृष्टांत अलंकार। पापी मनुष्य भी आज मुख से राम नाम निकालते हैं। शांत रस का स्थायी भाव क्या है? शांत रस का स्थायी भाव बताना है। राइट आंसर ऑप्शन डी है, निर्वेद शांति शांत रस का स्थायी भाव है। निम्नलिखित में किस रस का स्थायी भाव रति है? कौन सा रस है जिसका स्थायी भाव रति है? राइट आंसर ऑप्शन सी है, भक्ति और श्रृंगार जो रस है इसका स्थायी भाव। तो भक्ति और श्रृंगार रस, भक्ति और श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव है वह रति होता है। तो भक्ति रस में ईश्वर विषयक, ईश्वर विषयक यह होता है, ईश्वर विषयक रति भाव होता है। हिंदी में कुल कितने काव्य रस हैं? हिंदी में कुल काव्य रसों की संख्या बतानी है। राइट आंसर ऑप्शन ए है, नौ रस माने गए हैं कुल। अगला प्रश्न है, चारुचंद्र की चंचल किरणें खेल रही जल थल में। चारुचंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जल थल में, इस काव्य में कौन सा अलंकार है? अलंकार इसमें बताना है। राइट आंसर ऑप्शन सी है, इसमें अनुप्रास अलंकार है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। सो सुख सुजस सुबल मोहि स्वामी, इस पंक्ति में अलंकार कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन सी अनुप्रास अलंकार है इसमें, ऑप्शन सी। पीतर पास सरिस मन डोला में कौन सा अलंकार है? पीतर पात सरिस मन डोला में अलंकार। राइट आंसर ऑप्शन बी है, उपमा अलंकार है। उपमा और उपमेय के अभेद को क्या कहते हैं? उपमान और उपमेय के अभेद को क्या कहते हैं?
ऑप्शन बी राइट आंसर है इसके लिए। उपमान और उपमेय का अभेद जहाँ होता है, वहाँ अलंकार रूपक होता है, रूपक अलंकार कहते हैं। नाम हमारा खाक है, हम खाकी बंदे, खाक ही से पैदा किए अति गाफिल गंदे। पंक्तियाँ किसकी हैं? यह पंक्तियाँ बतानी है किसकी हैं? राइट आंसर ऑप्शन बी है, मलूकदास की यह पंक्तियाँ हैं। नाम हमारा खाक है, हम खाकी बंदे। किसी तरुणी की ओर आकृष्ट होना काम है, परंतु उसके लिए अपने आप को न्यौछावर कर देने की भावना प्रेम है। हजारी प्रसाद के किस उपन्यास से उपरोक्त पंक्तियाँ उद्धृत हैं? किसके उपन्यास से, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के किस उपन्यास से यह पंक्तियाँ ली गई हैं? राइट आंसर ऑप्शन डी है, अनामदास का पोथा इनका उपन्यास है, जिससे यह पंक्तियाँ ली गई हैं। इसके अतिरिक्त बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्र लेख और पुनर्नवा, यह भी हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचनाएँ हैं। धर्मवीर भारती ने किस विषय पर और किनके निर्देशन में शोध प्रबंध लिखकर पीएचडी की? धर्मवीर भारती ने किस विषय पर और किसके निर्देशन पर? इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है, धर्मवीर भारती ने सिद्ध साहित्य में डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा के निर्देशन से पीएचडी की। प्रवाह लाने के लिए छंद की पंक्ति में ठहरना, प्रवाह लाने के लिए छंद की पंक्ति में ठहरना क्या कहलाता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, यति कहलाता है। यति जैसे होता है ना, हम जब कुछ पढ़ते हैं तो उसमें उचित गति और यति का होना आवश्यक होता है। तो गति मतलब कि एक निश्चित गति और यति का मतलब कि ठहराव, हमें कहाँ पर उसमें ठहराव लाना है और कैसे फिर उसे स्टार्ट करना है गति से। काव्य के आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? जब काव्य पढ़ा जाता है उससे जो आनंद प्राप्त होता है वह क्या कहलाएगा? राइट आंसर ऑप्शन डी है इसमें, उसे रस कहा जाता है। जब काव्य के आस्वादन से यानी कि काव्य को पढ़ने से जब हमें आनंद प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से रीतिमुक्त कवि की पहचान कीजिए। कौन से कवि हैं जो रीति मुक्त धारा के कवि हैं? रीति मुक्त धारा के कवि। राइट आंसर ऑप्शन ए है Ghananand. Right answer option A है तो घनानंद हैं। ग्रियर्सन ने खड़ी बोली को क्या नाम दिया था? ग्रियर्सन के द्वारा खड़ी बोली को क्या नाम दिया गया था?
राइट आंसर है option A, vernacular Hindi. Vernacular Hindi नाम दिया गया और इन्होंने जो अपनी बुक थी उसका नाम क्या लिखा था? वर्नाक्युलर लिटरेचर ऑफ़ हिंदुस्तान के नाम से ही इन्होंने रचना भी लिखी थी ग्रियर्सन ने। नाथ मुनि ने दिव्य प्रबंधम में किसकी रचनाएँ संकलित की थी? नाथ मुनि ने जो रचना था दिव्य प्रबंधनम, उसमें किसकी रचनाएँ संकलित की थी? राइट आंसर है ऑप्शन सी, अलवारों की रचनाएँ उसमें दिव्य प्रबंधम में संकलित की गई थी। कुछ रचनाएँ हैं, इनको कालक्रम के आधार पर लगाना है कि कौन से कालक्रम के आधार पर कौन सी रचना आएगी पहले। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर है। आत्माराम की टेटें, शिवशंभू के चिट्ठे, विषा संयोग और श्रृंखला की कड़ियाँ। पैरों में पंख बात कर किस प्रकार की रचना है? पैरों में पंख बात कर रचना का नाम है, इसका प्रकार बताना है, मतलब कि कौन सी विधा की रचना है। राइट आंसर ऑप्शन डी है इसके लिए यात्रा वृत्तांत विधा की रचना है, पैरों में पंख बात कर यात्रा वृत्तांत रचना है। प्रफुल्लित प्रफुल्लित दास वसंत की फौज श्लीमुख भीड़ देखावती है। इस पंक्ति को समझकर सही छंद का चयन कीजिए। छंद बताना है कि इसमें कौन सा होगा। ऑप्शन सी है सोरठा छंद इसमें। कविता क्या है नामक निबंध के लेखक कौन हैं? कविता क्या है, ये एक रचना का नाम है और ये निबंध विधा की रचना है। इसके लेखक बताने हैं कौन है, कविता क्या है के। ऑप्शन डी रामचंद्र शुक्ल सही आंसर है इसके लिए। निम्नलिखित पद्यांश को समझकर सही छंद का चयन कीजिए। हिंदी के उद्धार हित कष्ट अनकेन जिन सहे भारतेंदु हरिश्चंद्र की उज्जवल कीर्ति सदा रहे। Right answer option D sorry A है इसमें उल्लाला छंद है। कालक्रम की दृष्टि से उपन्यासों का सही अनुक्रम बताना है कालक्रम की दृष्टि से, तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है। आ, पहला आता है इसमें भूतनाथ, फिर कब तक पुकारूं, डूबते मस्तूल और अंतिम अरण्य। साहित्य में प्रयुक्त होने वाली संस्कृत भाषा को क्या कहते हैं? जो भाषा साहित्य में प्रयुक्त होती है संस्कृत की, उसे क्या कहेंगे? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, लौकिक संस्कृत कहलाती है साहित्य में प्रयुक्त होने वाली संस्कृत भाषा। ऑप्शन ए राइट आंसर है। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।